हां जी बेटा गूड इवनिंग बेटा लास्ट क्लास में हमने अल्टरनेटी मीनिमम टेक्स का कंसेप्ट स्टार्ट किया था और सारा कंसेप्ट वेटा हम सीख चुके हैं आज जस्ट उसकी प्रैक्टिस करेंगे तो मैं कुछ आपको सम करवाऊंगा और कुछ सम वेटा आप कंप्यूट दा टेक्स लाइवलिटी ओफ दा फॉर्म एक फॉर्म की टेक्स लाइवलिटी आपको कैल्कुलेट करनी है सबसे पहले आपको यह चेक कर लेना है कि फॉर्म है या इंडीज्वल है या है तो उसी के कोडिंग बेटा हम टेक्स के रेट अप्लाई करेंगे तो यहां पर आपको इंकम फ्रॉम हाउस प्रोपरिटी इंकम फ्रों विजनेस लॉग तर्फ फॉर्म इनकम के लिऌ और ऑस विर स्पप्रेसर को सभी इंकम पाटा स 지난 से एक इंकम को छोड़कर सैकंगे बस जो景 अच्छा इस कोश्चन में बेटा डिडेक्शन भी दिवी है एटी आई ए और एटी आई भी तो मैंने आपको यह पताया था एटी एट से लेकर अटे हैं अटी डेडवन आऔर भी और यह इनके बीच में जतने भी इसक्फचन आयेंगे तो administrative minimum टेक्स का कंसेप्ट लागू ओगा तो 80 successes के बीच में आता है ठीक है घी को यहां पर alternative minimum tax का concept apply होगा क्योंकि ये farm है farm के case में बैटा मैंने दो condition बताई थी एक तो business की income होनी चाहिए business की income बैटा है दूसरी बात क्या बताई थी section 80 H to 80 Rb की कोई deduction होनी चाहिए या 35 AD की deduction होनी चाहिए या बैटा कोई section 10 AA special economic john अगर इन में से किसी भी section की deduction है हाँ farm के case में बैटा 20 lakh वाली condition applicable नहीं होती individual के case में था adjusted total income 20 लाग से जादा होनी चाहिए बट farm के case में ऐसी कोई शर्थ नहीं रखी गई तो चलिए इस question को बैटा start करते हैं पहले हम farm की बैटा क्या निकालेंगे मैंने आपको तीन step बताये थे हाँ जी बैटा पहले हम निकाल लेते हैं normal tax calculation of normal tax का मतलब बैटा जिस तरीके से आप usually tax की calculation करते हैं on total income अभी हम tax निकाले हैं total income अभी हम adjusted total income की बात नहीं करेंगे ठीक है तो total income बैटा क्या होती है total income का मतलब होता है पहले बैटा क्या करेंगे पाच्चो हेड का total पहले जी टी आई निकाल देंगे लो बैटा जी टी आई मैं निकाल देता हूं जी टी आई के लिए टू लेक प्लस 40 42, 43 43,50 त ये बैटा हमारी जी टी आई आई जी टी आई में से हम बैटा माइनस करते हैं टी आई ए और टी आई बी एक कोश्चन के अंदर बैटा गीवन है दोनों डिडेक्शन ये लेस कर देते हैं एक आई ये एडटी आई बी तो यहां बैटा कितने की डिडेक्शन हैं 20 लेक और एक बैटा है मैंटम करेंगे यहां लौ टम कर लेंगे तो लो बीटा में टेक्स निकाल रहा हूं टेक्स निकालते हुए आपको क्या करना है इस 20 लाके बेटा दो टुकडे कर दो एक तो बेटा में ने क्या किया इसमें से कि स्कोलर कर दिया लौंग टर्म क्वाम के केस में अधर इंकम पर टेक्स करें थर्टी परसेंट होता है नो एक्जम्शन इसमें इसमें लिमिट बिटा कुछ भी जीए तो ट्वंटी थाउजेंट तो बेटा यह बन गया है ट्वंटी थाउजेंड प्लस यह बन गया फाइव सेवेंटी पांच लाख सत्तर आप लोगा दोन को एड़ कर देते हम करेंगे पांच लाख नब्भे हजार आज एगा हो इसको आप कि फॉस्ट कर देते हैं अच्छा इस इसमें वटा भी वेड होगा फिस्ट करने से पहले इक्वेशन बनाने से पहले इसमें एक चीज़ और भी तो एड़ करनी थी हमें क्या एड़ होता है सैस सरचार्ज लगेगा नहीं एड़ क्या कर देंगे सैस सैस बेटा 4% ठीक है जी 4% बेटा कितना बनेगा करिए 5,90,000 का 4% 23,600 बेटा यह बनेंगे यह एड़ करके आपका आ जाएगा 6,13,600 लो बेटा यह आपका होगा इसको मैं हाइलाइट कर देता हूँ लो बेटा यह हमारे 6,13,600 यह नॉर्मल टेक्स आ गया इसको ए से डिनोट कर दीजिए या फर्स्ट एक्वेशन कर दीजिए चलिए यह तो बेटा हो गया हमारा इस कोशन का अभी एक पार्ट अब बेटा हम क्या करेंगे सेकिंड पार्ट सेकिंड पार्ट पर मैं कैलकुले सब्सक्रा कुट करें लिए कि पहले आप क्या करेंगे एले नॉर्मल च्वापकी टोल इंकम है जो तोटल इंकम हमारी आई थी 20 लेक इसमें बैटा एड करनी है कौन से तीन स्टेप बताया थे तीन तरह की डिड़क्शन एड करनी है एक एटी हां जी बैटा एक को थर्टी फाइड यह वह इस कुष्चन में है नहीं एक एटी एक टू एटी डबल रबी उसमें की बैटा दो टू गाणें यह तो यह विटा कर दीजिया एक एटी आई एड हो जाएगा और एक एटी आई दी तो दोनों बैटा में ने एड कर दी 20 लेक्ट विटा यह है और 350 विटा यह है तो दोनों को एड़ करके यह मेरी ATI आ गई ATI विटा आ गई 43,50,000 ठीक है विटा अब क्या करेंगे अब आपको नेक्स स्टेप नेक्स स्टेप हमारा थर्ड स्टेप क्या है तो अब एड़ करेंगे टेक्स निकाल लेंगे टेक्स ओन ATI कि तो अड़्जस्टी टोटल इंकम पर टेक्स कैसे निकालने के लिए आपको रेट में बढ़ाया था 18.5 परसेंट तो इसका बेटा 18.5 परसेंट कर दीगे किसका 43,50,000 अटजस्टी टोटल इंकम पे टेक्स लगाते हुए ध्यान रखना जो special rate है वो applicable नहीं होगे सीधा आपको 18.5 परसेंट तो ये बेटा calculation करके आ जाएगा calculation मैंने करक किया आपके लिए पहले से ही 8,4750 कितनी आ रही है 8,4750 अब क्या करेंगे अब इसमें एड कर दो सैस कितने परसेंट 4 परसेंट तो आठ लाग चार जार 750 का बेटा परसेंट करेंगे तो 32,190 बेटा यह आएगा तो यह विटा हमारा final टेक्स आ अगया अल्ट एम्टी एम्टी से जो टेक्स की calculation है यह आ रही है बेटा आठ लाग 36,940 लो बेटा यह हो गया कैलकुलेशन बेटा आप चेक भी कर लिएगा कैलकुलेटर से मेरे हिसाब से तो सही है चलिए यह विटा हो गया तो यह विटा टेक्स आ गया नॉर्मल रेट से जो कैलकुलेट किया हुआ यह एम्टी से तो अब दोनों का comparison करना है विच एवरिज हाईयर अब बेटा फॉर्थ स्टेप बनेगा फॉर्थ स्टेप में आपको क्या निकालना है टेक्स पेबल टेक्स पेबल के लिए बेटा हमें क्या करना होता है इन दो को कि दोनों का comparison करना है वन और टू का और वन और टू में बेटा हीयर होगा कि इन दोनों का है यहां बेटा आजएगा आठ लाग 36,940 यह बटा हमारा फाइनल आंसर आएगा जो एक फॉर्म को टेक्स के रूप में पे करना है एक चीज बटा और पूछ सकता है इस सम्में एक बात बटा और पूछ सकता है टेक्स क्रेडिट निकालके दिखाओ टेक्स क्रेडिट क्या होता है टेक्स क्रेडिट का मतलब जितना टेक्स फार्म ने नॉर्मल टेक्स की तुलना में फाल्तू पेगी है ठीक है बटा तो कैसे निकालेंगे टेक्स क्रेडिट कैसे निकलता है अल्टरनेटी मिनीमम टेक्स में से बटा नॉर्मल टेक्स घटा तो जो बनता था अल्टरनेटी मि करेंगे तो अगर पांजी वेटा अब यह वेटा दो लाख तेईस जार तीनसो चालिस आई थी कि आएगा देख लिजिए गा जो भी आएगा तो यह वेटा हमारा टेक्स क्रेडिट का अमाउंट हो गया अब आपको करना क्या है यह टेक्स क्रेडिट का मतलब क्या होता है इसका बैनिफित बीटा फ्यूचर में मिलेगा यह मैंने आपको बताया था स्का बैनिफिट कितने सालों तक मिलते हैं स刚 किस से एम्टी से तो वहां पर बेटा आपको इसका बेनिफिट मिलेगा दो लाग तेईस जार तीन सो चालीस रपे की आपकी अडिजस्टमेंट होगी टोटल मिला के कितने सालों तक 15 सालों तो ठीक है बेटा बताइए क्लियर है चलिए बेटा आगे मूग करते हैं और देखिए बेटा आगे हां जी बेटा ये दोनों सम बेटा आपको कर देए चलिए इन में से एक सम बेटा मैं करवा देता हूँ हां जी बेटा बताइए कौन सा चलिए मैं नीचे वाला ले लेता हूँ हां जी बेटा पढ़ते हैं इस सम को हां जी बेटा देखिए इस सम को क्या कहता है बेटा एक बेटा इंडिजोल है सुरेश जिसकी एज बेटा कितने इयर से 40 इस ठीक है जी रेजिडेंट ओफ इंडिया सब्मिट्स दा फॉलॉइंग इंफॉर्मिशन आपको बेटा 2020-21 असेस्मेंट इयर की इंफॉर्मिशन दी हुई है यानि कि उसका प्रीविए सीर बेटा बनेगा 2019-20 शोर्ट टम कैपिटल के इन बेटा दिया हुए 2,29,000 यह स्पेशल इंकम है जिसके पर टेक्स का रेट बेटा मैंने बताया हुए 15 परसेंट अप्लाई होता है अधर इंकम बेटा 190 डिड़क्शन इंटर सेक्शन 80G की डिड़क्शन विटा देरिके 2000 पर डिपोजिट इन पीपीएफ पीपीएफ विटा कौन से सेक्शन में आता है एक टी सी में और एक्टी सी में मैंने मैक्सिम लिमिट बताई हुए आपकर वन लैक्फिप्ती थाओजेंड तो 5000 विटा व हां जी बेटा सबसे पहले बेटा हम इस सम्में देखेंगे कि क्या इस सम्में अल्टरनेटी मिनियूम टेक्स का कंसेप्ट अप्लाई होगा भी या नहीं होगा अल्टरनेटी मिनियूम टेक्स के लिए बेटा मैंने कुछ कंडिशन बताई थी वह कंडिशन पहले देख लेते हैं सबसे पहली कंडिशन थी एक से लेकर एक डबल आर भी इनमें से किसी सेक्शन की डिड़क्शन होनी चीए जो इस कोश्चन में नहीं है ठीक है दूसरी च क्लियरली जो है एम्टी का कंसेप्ट अप्लिकेबल नहीं होगा एम्टी विल नॉट अप्लाई तो इस कोश्चन के अंदर आपको टेक्स लाइलिटी कैसे निकालनी है देखें सबसे पहले बेटा क्या करेंगे सबसे पहले हम निकाल लेते हैं जी टी आई ग्रोस टोटल इ ञांटीन थाउज़न इसमें से माइनस करेंगे रिडेक्शन गॉंप यह दोनों माईनस कर देते हैं तो इहां बेटा आ जाएगा आपका 7,000 minus करेंगे तो 4,12,000 आप ये बिटा हमारी total income आ गई अब इस total income पे बिटा हमने क्या लगाने है tax तो tax लगा दीजिए simple tax लगाने के लिए बिटा आपको पहले किसको separate करना पड़ेगा हंज बिटा short term capital gain को बिटा separate करेंगे short term capital gain आपकी specific income है 2,30,000 और बाकी बिटा अधर income बाकी अधर income बच जाएगी तो 4,12,000 में से बिटा 2,39,000 को माइनस करेंगे तो ये बिटा हमारा आ जाएगा 1,83,000 1,83,000 अब बिटा मुझे tax calculate करना है यहां पर तो tax calculate बिटा कैसे करेंगे देखी तो यहां पर बिटा ध्यान रखना है short term capital gain पर टेक्स का rate है पंदरा परसेंट और अधर इंकम पर बिटा जो नॉर्मल रेट्स लगते हैं तो पहले अधर इंकम पर टेक्स लगा लेते हैं अधर इंकम में बिटा यह इंडी जुवल है ध्यान रकियागा फॉर्म नहीं हो इंडीजिवाद के पर कि एक्जम्शन लेने का ओर राइट है 67,000 अब कोश्चनराइज ही होता है कि क्या यह एक्जम्शन वो शोर्टम कैपिटल गेंसे ले सकता है तो आंसर इस मैंने आपको पिछले समेस्टर में बताया हुए अगर अधर इंकम का अमाउंट एक्जम्शन देने के लिए प्रय एज़स्ट कर सकते पर यहां से विटा आप कर दोगे तो लेस रिमेनिंग एग्जम्शन पान्युटा रिमेनिंग जो डिजस्टमेंट करने सिक्स्टी सेमन थाउजन है एक लाख बासट जार बेटा है अब इस एक लाख बासट जार पर टेक्स लगा दीजिए और टेक्स क लगेगा विटा 15 पर सेंट तो यह विटा 15 पर सेंट कितना बनेगा आपका अब आपको करना क्या है यह जो बिटा टेक्स बना 2430 यह और यहां पर विटा नहीं लो गया था तो दोनों का टोटल कर देंगे 2430 अब आप क्या करेंगे इस 24300 में से प्लेस हां जी विटा अब रिबेट देखिए इंडीज्वल है इंडीज्वल के केस में तो रिबेट भी अपलाई होती है तो रिबेट के अंडर सेक्शन 872 कंडिशन क्या है कि जो टोटल इंकम पांच लाग से ज्यादा नहीं होनी चाहिए और यहां इस कोश्चन में टोटल इंकम बेटा चार बारा हैं पांच लाग से कम है तो रिबेट लेस कर दो बारा हजार पांसों की बारा हजार पांसों और बेटा मैक्सियम रिबेट आपको बताई हुए कि यह लेस करेंगे तो यह विटा 11800 और इसके अंदर विटा क्या एड़ करेंगे इस ग्यारा अट्सों में सैस एड़ करती जिए कितने परसेंट फोर तो ग्यारा जार आट्सों का विटा चार परसेंट बनेंगा 472 और यह विटा एड़ करके आपका आजाएगा 12272 पर ठीक है जी यह विटा हमारा फाइनल अंसर हो जाएगा तो इस कोश्चन में बिटा अल्टरनेटी मिनियों टेक्स का कंसेट अपलाई नहीं हुआ हां जी बेटा देखी आगे अब बेटा हमने कंसेट करने टेक्स क्रेडिट का हां जी बेटा टेक्स क्रेडिट का क्या है हां जी बेटा टेक्स क्रेडिट क्या होता है जिस साल में बेटा आपका अल्टरनेटी मिनिमम टेक्स किस से ज्यादा होगा टेक्स पेडल से उस साल में बेटा आपका टेक्स क्रेडिट मिले बनेगा जिसका आपको फ्यूचर में एक बेनिफिट मिलता है जैसे मैं एक एक्जाम्पल ले रहा हूं और एक्जाम्पल आपने आपका यह एर है स्पोज कीजिए 1819 1819 आपका प्रीवियस एर है जिसका असेस्मेंट इर 1920 बेटा बनेगा 1819 प्रीवियस एर में क्या हुआ सब्सक्रeaux और नॉर्मल टेक्स जो नॉर्मल प्रोविजन से टेक्स बनता है वह कितना है स्पोज करो 20,000 तो तो यह बता हो दोनों में से कौन सा पे करना होता है इंकम टेक्स डिपार्टमेंट को वह पे करना होता है विच एवरिज हाइयर जो दोनों में हाइयर होगा तो हाइयर बेटा कौन सा है अल्टरनेटी मीनिव टेक्स तो 50,000 पर देने पड़ेंगे कि नॉर्मर्मल ही कितना टेक्स बनता था च्थेच्ञ तो कितना फालतू गया इंकम टेक्स डिपार्टमेंट के पास कीतना पैसा फालतू चला म्हप act टीक्स टॉब टो बोलते हैं है इसका नाम है टेक्स क्रेट घीक है तो यह फ्रस्ट मांट इनकम टेक्स ऩिपार्टमेंट के पास कर dawता कि बिटा टेक्स पेर के फाद्न की चले गए इसका जो intermittent उसको future में- peat kin administrators को की सालों त nem सब और आगे ले जाकर इसे सेट आफ किया जाएगा सेट आफ करने का मतलब इसकी बेटा क्या मिलेगी टेक्स लाइबलीटी में से डिडेक्शन अब वह कैसे मिलेगी सुनो मैं आप नेक्स्ट यर ले रहा हूं गेटा 18-19 के बाद मान लिजिए अब 19-20 प्रीवियस यर प्रीवि अब ध्यान से सुनिएगा अड्यस्टमेंट कैसे की जाती है नॉर्मल टेक्स आठ जा रहे बटा अल्टरनेटी मिनियूम टेक्स पचास जा रहे तो पहले तो यह डिसाइड करो कि दोनों में से कौन सा पे करना पड़ेगा आंसर फिर वही है विच एवरिज हाइयर तो दो ुष महाइं समस्टर्राइस काच ऑब सत्य नहीं कियो है थि क्यों कर सकता यह क्यों कि इ digestive वाशेश्च के प्रोवीजन बेटा क्या कहते हैं adjustment सिरफ maximum उतने महुट की की जा सकती है जितना इन दोनों का difference कितने का है यहां पर difference नहीं का लो एक बार तो जो तीस जार पे पिछले साल के थे उसमें से maximum 10,000 पर अभी अभी फिलाल क्योंकि 15 सालों तक adjustment करनी है अभी फिलाल 15 सालों में जो adjustment करनी है अभी फिलाल कितने की adjustment हो जाएगी बेटा दस जार की तो दस जार एड़ेस्ट कर दो कि दस जार income tax department कहता है मैं adjust कर दूंगा इस साल मुझे पचास जार पे दे दो यह वह जो को पे करना पड़ेगा ठीक है अब बचे कितने देखो टोटल टेक्स क्रेडिट कितने कहा था था थी सजार टेक्स क्रेडिट बेटा अब कितना बच गया हब दस जार पे बेटा adjust होगे दस जार पे उसके adjustment होगी adjustment हमेशा ध्यान लगना जो normal tax or amt का difference होगा देखो नीचे लिखा हुआ है the set of will be या set of का मतलगता है adjustment adjustment केवल एक limit तक ही allowed होगी कितनी limit तक Tax Payble on total income minus Tax Payble under amt taxes payble on total income बेटा 60,000 और amt यह तो टेक्स क्रेडिट हमारा टोटल 30,000 का बेनिफिट मिलना था दसका मिल चुका आगे आने वाले 14 सालों में 20,000 का बेनिफिट और मिलेगा मैक्सिमम बेटा इसको ओवरोल 15 तक आगे ले जा सकता और खास बात ही है इस टेक्स क्रेडिट पे किसी तरह का इंकम टेक्स डिपार्टमेंट कोई ब्याज नहीं देता असेसी यह नहीं कह सकता करदा यह नहीं कह सकता कि मेरे से आपने टेक्स तो पिछले साल ले लिया था औ और इड़ेस्टमेंट इसकी आप आगे आने वाले 15 सालों में कर रहे हो तो मैं उसका भ्याज भी लोगा अग्यूटा यह 30,000 पे जो आपने आज खर्च कर दिए आज इंकम टेक्स डिपार्टमेंट को ज्यादा दे दिए और इसका बेनिफिट कितने सालों में वह दे रहा रूल क्या है नो इंट्रस्ट एल भी पेवल ओन टेक्स क्रेड़िट है हां जी बेटा बताए एक क्लियर है देखो बेटा टेक्स क्रेड़िट का मैं देखता हूँ यहां पे एक सम शायद मेरे पास है हां जी बेटा देखिए यहां पर बेटा एक सम है मेरे पास उसमें काफी कुछ कैल्कुलेशन तो की हुई है बची भी बेटा हम कर लेंगे देखिए यह एक इंडीज्वल का दिया हुए इंडीज्वल का फाइनेशल यह दो फाइनेशल यह का डाटा दिया हुए एक को बेटा बठारा उननीस मान तो सबसे पहले बेटा हमारी टेक्सेबल इंकम देखो यह नॉर्मल इंकम है टॉटल इंकम उसमें एड किया हुए यह तीन चीज़े बेटा एड की हुई है ठीक है थर्टी फाइव एडी टैन डबले सेक्शन और एट्टी एच्टू एट्टी डबल आर्वी एक्सेप्ट यह एड करके यह तो पहले मैं क्या कर लेता हूं देखिए पहले मैं 18-19 की बात कर रहा हूं 18-19 में पहले मैं निकाल रहा हूं कि ए एमटी निकाल नुगा बेटा एक तो मुझे चाहिए दो फीगर्स एक एमटी और एक नॉर्मल टेक्स तो चलिए पहले एमटी निकालते हैं एमटी बेटा इस पे निकलेगा 25,555 परसेंट तो इसको बेटा मैं कैलकुलेट कर लेता हूं और साथ में इसमें 4 परसेंट बेटा वो भी एड करने 4 परसेंट क्या एड करेंगे सैस लो बेटा देखिए कैसे करना है हां जी बेटा तो यहां पर हमारा एमटी अल्टर्नेटीव मिनिम्म टेक्स बेटा आपने इसके उपर अप्लाई करना है कितने परसेंट 18.5 प्लस 4 परसेंट 18.5 परसेंट तो बेटा टेक्स लगेगा और 4 परसेंट बेटा सैस एड करने सरचार्ज अप्लीकेबल होगा नह तो यह मैं लिख देता हूं बेटा कैल्कुलेट मेंने किया हुआ है सब कुछ कैल्कुलेट करके 18.5 प्लस 4 यह कैल्कुलेट करके बेटा 491582 आ जाएगा और साथ में बेटा हम कैल्कुलेट कर लेते हैं नॉर्मल टेक्स नॉर्मल टेक्स इस पर लगेगा उन्हें इस लग 30,000 पर अब यह देखो यह इंडीज्वल है इंडीज्वल के टेक्स के रेट आपको मालूम है तो 19,30,000 पर टेक्स के रेट जो भी हमारे हैं वो हम अप्लाई करेंगे फर्स्ट 2,50,000 निल नेक्स 255 परसेंट नेक्स 5,20 परसेंट तो उन टेक्स रेट को अपलाई करोगे तो हमारा जो अमाउंट आ जाएगा वो यह आ रहे है चार लाग साथ हजार एक्सो साथ यह बिटा आपने कैलकुलेशन करके देख लेनी है तो यहां बिटा बताओ दोन क्या में सा रहे हैं तो यहां पर इंचार होननों में कौन है कि अलटर्नाटेशची मीनिममम्स आपको करना पड़ेगा अ then व्यक्वं पर यह कुर चेह अप in the back नहीं चास्तों निकालने थेट्स्हता और फ्क्रेंदिक निकाल लीजिए टेक्स क्रेडिट क्या होता है इन दोनों का बटा डिफ्रेंस यह देख रहे हैं कि ने नॉर्मल टेक्स से कितना ज्यादा टेक्स पे कीया है वो बेटा निकाल रहा हूं में यह बेटा बनेगा 84,422 रपे ज्यादा गए हैं इंकम टेक्स डिपार्टमेंट के पाद तो इंकम टेक्स डिपार्टमेंट असेसी को क्या कहेगा कि मैं इसकी अगे कर दो ठीक है जी तो इसकी अगे कैसे की जाएगी अब उसको देखिए अब हैं दोनों निकालो फिर से बेटा एक बार निकाल लेते हैं एक बार नोर टेक्स के लिए पैसल रिडारी इस प्लस लीड़ैज से काल करके ले हैं скаж यह लगाना है 18.5 प्लस फॉर कैलकुलेशन बेटा मैंने कर रखी है आपका यह अमाउंट आ जाएगा ठीक है और नॉर्मल टेक्स बेटा कैसे निकालेंगे नॉर्मल टेक्स इस पर निकलेगा इस पर लीकलता है एहाँ पर इन दोनों पर नॉर्मल टेक्स यह नॉर्मल टेक्स बेटा और इस समय आएगा 444,600 अब बेटा मुझे एक बात बताओ यहां पर नॉर्मल टेक्स ज्यादा बन रहा है तो यहां असेशी को क्या पे करना पड़ेगा हमारा रूल होता है विच आवरीज हाईयर तो विच आवरीज हाईयर के कोडिंग इस साल बेटा कौन सा टेक्स पे करना पड़ेगा पांजीट चार लाग 44,600 पे पे करने पड़ेंगे यह विटा टेक्स पेबल है अभी टेक्स पेड नहीं लिखना क्योंकि अभी उसे बेनिफिट भी मिलेगा पिछले साल जो उसने फाल्टू पेमेट करकि है इंकम टेक्स दिपार्टमेट को उसका हमें उसे बेनिफिट भी देना है बेनिफिट कि एक लिमिट है बेनिफिट वेटा किस लिमिट टक दिया जा सकता है मैंने आपको पताया जीतना नॉर्मल टेक्स और अल्टरनीटी मिनिमट टेक्स का डिफ्रैंस और निकाल लेते 4,44,800,4,446,000 और 3,99,230 इनका बेटा डिफरेंस जो होगा ना सिरफ उतने डिफरेंस तक ही उसको credit मिलेगा बाकी credit उसको आगे आने वाले 14 सालों में मिलेगा क्योंकि maximum जो है हम 15 सालों तो carry forward कर सकते हैं तो यहां बेटा calculation में कर रहा हूँ हाँ जी बेटा 45,370 पे यह आएंगे ठीक है जी इनका डिफरेंस में ने निकाल लिया 45,370 तो 45,370 पे का बेटा maximum benefit दिया जा सकता है तो less यहां मैं लिख रहा हूँ tax credit benefit of tax credit बेटा उसको दे दो 45,370 पे का ठीक है जी तो अब निकाल लो कि उसे कितना tax pay करना पड़ेगा तो यह बेटा आ जाएगा उसे tax pay करना पड़ेगा इस साल हां जी बेटा इसे calculate कर लेते हैं हम कि लो बेटा आई थिंग यह तीन लाख नी न्याने में 1230 पे कितने पड़ेंगे ठीक है अब कोश्चन राइज होता है कि कि कितना amount tax credit का carry forward होगा है अब हमें carry forward का amount में निकालना है कि कितना carry forward होगा वह देखिए कि तो आगे कितना amount carry forward करना पड़ेगा वह बेटा हम निकाल लेते हैं जो कि अगले सालों में अड़ेस्ट होगा कि लो बेटा उन्तालीस हजार बावन रपे ऐसे हैं जो अगले सालों में जाके अड़ेस्ट होगे और इस साल की टेक्स लाइलिटी बेटा ही आई है ठीक है तो आई थिंग विटा आपको कंसेट क्लियर हो गया होगा तो आज की क्लास को विटा हम यहीं ओवर करते हैं ठीक है जी कल फिर हम नेक्स टाइप करेंगे टाइप नंबर 4 और हॉमवर्क विटा आपको वटसेप ग्रूप पे सेंड कर दिया जाए ठीक है जी चलिए दो हाई झाली देक है जोग यहीय है जाएप का टीक है जैन से की क्लास कर दोब कर दोच है से झाली है प्या आफ़र मलतले को वस्दोर फिर हैavi technologies probably